नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Suraj K Classes में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। मुझे काफ़ी दिनों से कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनके कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें बताइए कि कैसे COMPETITIVE EXAM की तैयारी की जाए। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि COMPETITIVE EXAM की तैयारी करने के लिए कौन से 4 पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। उसी के साथ उन्हें अगर आप फॉलो करते हो तो आप ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आप कोई भी COMPETITIVE EXAM को क्रैक ना करें। दोस्तों चलिए आइए शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले कि मैं आपको वीडियो स्टार्ट करूं और आपको बताऊं कि COMPETITIVE EXAM की तैयारी किस तरह से करें, मैं यहाँ पर एक चीज आपको बताना चाहता हूं कि COMPETITIVE EXAM और जो ऑर्डिनरी एग्जाम्स होती हैं जो आपके कॉलेज स्कूलों में ली जाती हैं, उसमें एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। वो ये होता है दोस्तों कि COMPETITIVE EXAM में जो कंपटीशन लेवल है, स्टूडेंट को जो तैयारी करने के लिए समय चाहिए होता है, शार्पनेस चाहिए होती है और जो स्मार्टनेस चाहिए होती है वो बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है। जबकि आप अगर यूनिवर्सिटी या फिर आप कॉलेज के एग्जाम ले लेते हो तो वहां पर वो चीज़ें उतनी रिक्वायर्ड नहीं होती है, क्योंकि आप ओल्ड पेपर स्टडी करते हो। आप मुझसे बेटर जानते होंगे कि कॉलेज के एग्जाम्स में किस तरह से मार्क्स लाए जाते हैं और क्या तैयारी करने की उसमें फॉर्मूला है, क्या पैटर्न है। लेकिन COMPETITIVE EXAM की बात करो तो पूरा एक सिनेरियो डिफरेंट है यहाँ पे दोस्तों। यहाँ पर आप ऐसा नहीं मान सकते हो कि कोई भी चीज आप यहाँ पर लाइटली नहीं ले सकते हो, because यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है तो आपके और लाखों स्टूडेंट्स के बीच कंपटीशन होता है। तो वहां पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं, आप बिल्कुल भी वहां चांस नहीं ले सकते कि कोई भी छोटी सी मिस्टेक का भी चांस नहीं ले सकते। दूसरी चीज कि COMPETITIVE EXAMS में आपकी टाइम की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होती है। यहाँ पर कोई भी चीज आप ऐसे नहीं लेंदी है तो आप उसको चलाते जा रहे हो, सीखते जा रहे हो, टाइम निकालते जा रहे हो, उसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको उतना ही पढ़ना है जितना रिक्वायर्ड है। आपको यहाँ अपने इंटरेस्ट के मुताबिक या फिर यहाँ कोई आप रिसर्च करने नहीं बैठे हो, यहाँ पर आप कंपटीशन में बैठे हो, आपको कंपीट करना है लाखों हजारों स्टूडेंट्स को। तो अगर आप कंपीट करना चाहते हो तो you have to be the smartest among all of them. So चलिए आइए दोस्तों बात करते हैं कौन से जो 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिन्हें ध्यान में रख के आप कोई भी COMPETITIVE EXAM को बड़ी ही आसानी से क्रैक कर सकते हो। सबसे पहला पॉइंट मैंने यहां पर नोट किया है वो है कि मेक अ पर्टिकुलर शेड्यूल। किसी भी एग्जाम में जाने से पहले या फिर मैं ऐसा कह दूं किसी भी जंग में भी अगर आप जा रहे हो तो वहां भी जाने से पहले आपके पास कोई स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कोई आपके पास एक टाइम टेबल होना चाहिए, कुछ एक प्लान होना चाहिए आपके पास कि आप आगे जाके क्या किस टाइम पर करने वाले हो। अगर आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है, आपके पास कोई शेड्यूल नहीं है, आपके पास कोई प्लान नहीं है, तो बहुत कम चांस हो जाते हैं कि आप उस जंग को, आप उस एग्जाम को, आप कोई भी काम करने जा रहे हो वो काम आपका सक्सेसफुल होने वाला है। तो सबसे पहले आपको काम क्या करना है कि आप जो भी COMPETITIVE EXAM की तैयारी कर रहे हो एक प्लान पेपर लो, ब्लैंक पेपर लो, आपका आज का दिन, आज की डेट लिखो, वो एग्जाम जब आने वाली है अप्रोक्स डेट भी अगर आपको पता है तो अप्रोक्स डेट लिखो। उसके बाद आप पूरे जो डिफरेंस है दिन का, कितना समय आपके पास होता है, वो अपने दिमाग में लाओ। जो टॉपिक्स हैं उस एग्जाम में तैयारी करने के वो अपने माइंड में लाओ, उनकी लिस्ट बनाओ। उसके बाद आप ये ध्यान में रखो कि आप कितना तैयार करने वाले हो, आपके पास क्या मटेरियल अवेलेबल है और क्या क्या रिक्वायरमेंट है COMPETITIVE EXAM की, वो सारी चीजें एक लिस्ट में बना लो, डिवाइड करो, पर डे आप लग जाओ तैयारी में। पर डे का शेड्यूल बना लो कि आज मैं ये करूंगा, आज ये करूंगा, इस वीक में मैं इतना कर लूंगा, नेक्स्ट वीक में इतना कर लूंगा। अगर आप ऐसा करते हो तो किसी भी COMPETITIVE EXAM में चले जाओ ना, अगर आपके पास प्रॉपर प्लानिंग है, आपके चांसेस दूसरे कैंडिडेट्स अगर आपसे ज्यादा भी होशियार हैं उनसे भी आपके चांसेस ज्यादा हैं एग्जाम को क्रैक करने के, क्योंकि आपके पास प्लान है जो दूसरों के पास नहीं है। चलिए दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, target first what you already know. बहुत बार ऐसा होता है दोस्तों कि जो भी एग्जाम में पूछा जाता है उसमें से बहुत सारा पोर्शन है जो हमें ऑलरेडी पता होता है, और कुछ पोर्शन होता है जिसमें हम थोड़े वीक होते हैं, जो हमें नहीं पता है, जिसमें तैयारी करने के लिए हमें चाहिए थोड़ा सा समय। लेकिन दोस्तों यहां पर आप जब भी तैयारी शुरू करते हो तो आप एक चीज ध्यान में रखो कि आप पहले उन्हीं टॉपिक को सिलेक्ट करो जो आप ऑलरेडी जानते हो। इसका एडवांटेज मैं आपको बताऊंगा। इसका एडवांटेज ये होता है दोस्तों कि जो आप ऑलरेडी जानते हो उसे रिवाइज करने में या फिर उन्हें प्रैक्टिस करने में दूसरे टॉपिक्स जो नहीं जानते हो उनसे समय कम लगता है, समय कम लगता है, ये एक एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज, इसका दूसरा एडवांटेज ये होगा कि जो टॉपिक ऑलरेडी पता है उसको आपने फिर से रेडी किया, that means उसका नॉलेज आपको और ज्यादा बेटर वे में आपको रह गया, आप मतलब वो टॉपिक आपको स्ट्रांग हो गया, आप उसमें आपकी वो स्ट्रेंथ की तरह कन्वर्ट कर लिया आपने। मतलब कोई दूसरा क्वेश्चन जो नया आप पढ़ रहे हो वो पता नहीं आए ना आए, शायद भूल जाओ, लेकिन ये चीज जो आपने रिपीट कर ली है, जो आपने फिर से तैयार कर ली है, वो भूलने के चांसेस आपके बहुत कम हो जाते हैं। और आपके इसी तरह से एक एक टॉपिक करके जो जो रिवाइज करते जा रहे हो, आपके जो चांसेस हैं एग्जाम को क्रैक करने के, मार्किंग मेरिट में आने के, बढ़ते चले जाते हैं। ये होता है दूसरा पॉइंट। चलिए आइए तीसरे पॉइंट की बात करते हैं, कीप शेड्यूल फ्लेक्सिबल। कभी भी कोई भी प्लान करो, not only of exam, किसी भी चीज का कोई भी प्लान करो, जो भी काम आपको करना है, हमेशा शेड्यूल को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रखो। देखिए दोस्तों, यहां पर हर एक चीज होने की क्या पॉसिबिलिटी है वो हम नहीं जानते, हमें आज से कल नहीं पता है कि क्या होने वाला है। कभी कभी होता है कि एग्जाम डिले हो जाती है, कभी कभी होता है कि एग्जाम जल्दी आ जाती है। आपको अपना शेड्यूल उसी तरह से बैलेंस करना है, उसी तरह से मैनेज करना है। काफी बार यह भी होगा कि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो लेकिन आपको कुछ काम आ गया, आप एक दो दिन काम में अपने उसमें लग गए और तैयारी नहीं कर पाए। और काफी बार ऐसा भी होगा कि एग्जाम थोड़ी सी डिले हो गई तो आपके पास टाइम बच गया। तो हमेशा शेड्यूल उस वे में बनाओ कि अगर एक्स्ट्रा टाइम होता है तो मैं क्या तैयार करूंगा, एक्स्ट्रा टाइम नहीं होता है तो मुझे कौन से टॉपिक्स हैं जो पहले कर लेने चाहिए, जो मेरे मस्ट है। प्रायोरिटी सेट करो, प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग आप सारी चीजें तैयार कर लो। तो ये होता है एक बेटर प्लानिंग, एक बेटर वे में तैयारी करना। लास्ट पॉइंट की अब बात करेंगे, वो है बी पॉजिटिव। ये पॉइंट मैंने लास्ट रखा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इस पॉइंट को आप इग्नोर करो। ये पॉइंट इन चारों पॉइंट में मैं कहूंगा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दोस्तों जब तक आप अपने मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं हो किसी चीज के लिए, आप अपने अंदर से प्रिपेयर्ड नहीं हो, तो मैं नहीं मानता कि आप दुनिया का कोई भी काम अच्छे ढंग से कर पाओगे। आपने प्लान किया है, आप तैयारी कर रहे हो, डेफिनेटली जो पोर्शन आपने टारगेट किया है वो तैयारी करोगे, लेकिन क्वालिटी की भी कोई चीज होती, क्वालिटी भी कोई चीज होती है। आपको तैयार है लेकिन कितना वो अच्छे से तैयार है वो भी मैटर करता है। काफी बार ऐसा हो जाता है हम प्रैक्टिस कर लेते हैं लेकिन मन कहीं और होता है, तो प्रैक्टिस करने के बाद थोड़े दिनों तक याद रहता है, फिर भूल जाते हैं। जितना आप काम को मन से करोगे उतना आपको वो बेटर रिजल्ट देगा, उतनी आपको बेटर तैयारी होगी। दोस्तों हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी काम करो आप, not only in exam, कोई भी काम पूरे दिल से करो, पूरे पॉजिटिव रह के करो। नेगेटिविटी को कहीं भी अपने अंदर जगह मत दो। यहां पर नेगेटिविटी एक चीज, यहां पर मैंने जो पॉइंट लिया है नेगेटिविटी को किस बेस पे लिया है, वो है कि आप अपने आप को क्या है कि जब COMPETITIVE EXAM में बैठते हो, COMPETITIVE EXAM की तैयारी करते हो, आपके दिमाग में हमेशा होता है कि मैं क्या कर लूंगा, मैं तो अकेला हूं, हजारों लाखों लोग हैं जो काफी सालों से इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो आगे निकल जाएंगे। बहुत ही नेगेटिव और बहुत ही मैं कहूंगा फालतू वाहियात चीज है अगर आपके दिमाग में ये आ रही है। आपको कभी भी अपने आप को किसी से कंपेयर नहीं करना है। आपको अगर सोचना भी है तो सिर्फ इतना सोचो कि अगर इस काम को मैं नहीं कर पाता हूं ना, तो इस काम को दुनिया का कोई भी बंदा नहीं कर पाता है। दोस्तों ये तो थे हमारे 4 पॉइंट्स COMPETITIVE EXAM में तैयारी करने के लिए। I hope कि आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो प्लीज हमारे कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, हम उनका रिप्लाई जरूर करेंगे। दोस्तों बस इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी किसी इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।